हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर तो गाईस आज की सुटों में हम आपको बताने वाले हैं कि मोवाइल का रैम और स्टोरेज कितना खाली है कैसे पता करें या फिर कितना भारा हुआ है कैसे पता करें तो गाईस वीडियो में बने आना वीडियो को लाइक और सेर कर देना साथ में यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे भी आप ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने वाले हैं तो यहाँ पर गाई सबसे पहले आपको उपनी सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद आपको नीची आना है और यहाँ पर आपको एक option लेगा about phone आपको इस पर click करना है about phone वाले option पे नई तो आप उपर यहाँ पर search बार में click करके अगर लिखेंगे about तो भी आपको option यहाँ पर मिल जाएगा यहाँ पर देख सकते हैंगा इस हुआ यह option है तो आपको इस पर click करना है click करने के बाद आपको सबसे देखें उपर एक option है version का आपको यहाँ पर version वाले option पर click करना है कई भी option हो सकता है गाईज तो version पर चलिए click करते हैं फिर आपको build number दिख रहा है सबसे उपर build number आपको इस पर क्लिक करना है वो भी कम से कम 10 से 15 बार लगाता है दिखे क्लिक करता हूं तो यहां पर देखे 15 बार मैंने क्लिक कर दिया अब डेवलपर option आचुका है अब यहां पर उपर आपको search में फिर से क्लिक करना है और यहां पर लिखना है DEVE जैसे ही लिखेंगे तो यहां पर developer option आपको मिल जाएगा आपको इस पर क्लिक करना है अगर यहां पर नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं गाईस आपको नीचे आना है और यहां पर आपको एक setting मिलेगी additional setting इस पर क्लिक करना है और फिर नीचे आएंगे तो developer option यहां पर भी मिल जाएगा इस पे क्लिक कर देना है कि क्लिक करने के बाद musicians आगर 走 तो इसे यहाँसे चालू करना है Просто करना है अब आपको नीची आपो नीचे अए और नीचे एंगे तो running services का एक option मिलेगा Running Services आपको इस पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर देखे के सिस्टेम ने हमारे रैम को यूज किया है 207 GB जितने आफ हैं वो यूज किया है 202 GB और खाली हमारा है 302 GB रैम अभी खाली है पुल मिलाकर 8 GB है गाइस रियल्मी 7 phone है और यहां पर देखिए 2, 2, 4, 6, 3, 9 यानि कि 4 दसमलो 9 GB हमारा 12 हुआ है रैम और 3 दसमलो 1 GB खाली है तो इस परकार आप पता कर सकते हैं रैम को अब चलिए इंटर्नल को जान लेते हैं तो आपका storage कितना खाली इंटर्नल का तो आपको सबसे पहले अपने file manager को open करना है और file manager को open करेंगे तो यहां पर नीचे देखेंगे phone storage का option मिलेगा अगर यहां पर click है तो आपको category पर click करना है और नीचे यहां पर दिख जाएगा phone storage और यहां पर देखिए 92 GB of 108 GB available तो यहां पर देखिए 128 GB में 92 GB हमारा खाली अभी है और सब भरा हुआ है तो 92 GB खाली है और 128 GB भरा हुआ है sorry 128 GB पूरा है जिन मेंसे अगर 128 GB मेंसे 92 GB मैनस करेंगे जितना आएगा उतना भरा रहेगा तो यहां पर आप इस परकार पता कर सकते हैं कितना खाली है आपका और कितना भरा हुआ है तो तो गाइस आज यूडियों बस इतना ही वीडियो को लाइक और सेर कर देना साथ में यूटूब चनल को सब्सक्राइब कर लिजिए यहां पर आप देख सकते हैं उपर दिखा रहा है 36 GB भरा हुआ 108 GB का यहां पर लेकिए आपको मैनस भी नहीं करना पड़ेगा यहां पर सब क कुछ लिखा हुआ आ रहा है तो गाइस वीडियो को सेर जरूर्द से करना थैंक यू है वे नाइस टे